Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए video को शुरू करते हैं। इस video में हम बात करने वाले हैं, आप किसी भी बैंक का अगर csp ऑपरेट करते होंगे, चलाते होंगे, तो अगर आपका जो है सिस्टम अपडेट होता होगा तो आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलता होगा। यहाँ पे देखिए, हमारा सिस्टम जो है तेरह घंटा पहले अप टू डेट हुआ है। उसके बाद जब अपना पोर्टल को हम लॉगिन करते हैं, चाहे आप किसी भी बैंक का csp चलाते होंगे, जैसे कि आप स्टेट बैंक का csp चलाते होंगे, बैंक ऑफ बड़ौदा का चलाते होंगे, या किसी भी बैंक का अगर csp पोर्टल चलाते होंगे, तो अपडेट होने के बाद अपना जो पोर्टल को लॉगिन करते होंगे तो कुछ इस तरह से एरर आपको देखने को मिलता है, C S P I D not fetch. तो इस एरर के लिए आपको क्या क्या सेटिंग करने पड़ते हैं। अपडेट ये एनी टाइम जो है आपका विंडोज़ जो है अपडेट ले लेता है कभी कभार, तो इसको अपडेट रखना भी चाहिए एज ए सिक्योरिटी रीजन से। तो आपके अपडेट होने के बाद इस एरर को कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करें और कहाँ से इसको सेटिंग को जो हम करें, उसके बारे में पूरा विस्तार पूर्वक इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं S B I C S P से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। इस तरह के एरर को हटाने के लिए एक छोटा सा आपको सेटिंग्स करना पड़ता है इंटरनेट एक्सप्लोरर में। तो यहाँ पे आपको हम स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। केवल एक सेटिंग्स करने के बाद जो है ये आपका जो है सिस्टम लॉगिन हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे हम सर्च में इंटरनेट यहाँ पे एक्सप्लोरर यहाँ पे सर्च कर लेंगे। यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाता है। इसको जैसे ही हम ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद इसका जो है इंटरनेट ऑप्शन में हमें चले आना है। तो यहाँ पे कॉर्नर पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेटिंग्स वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे से सेकंड नंबर पे इंटरनेट ऑप्शन का जो है एक ऑप्शन हमें मिल जाता है, जिस पे हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से बॉक्स खुल जाएगा। खुलने के बाद इस तरह से बॉक्स खुलने के लिए केवल आपको C P U I D अगर फैच है, अगर आप पहले से जो है अच्छा से ऑपरेट चला रहे हैं अपने csp पोर्टल को और अपडेट होने के बाद C P U I D not fetch का अगर मैसेज आता है तो केवल आप इसी सेटिंग में आपको जो है जाना है। तो यहाँ पे इंटरनेट ऑप्शन में आना है। इंटरनेट ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पे आपको क्लिक करना है। सिक्योरिटी पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ट्रस्टेड साइट पे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप नीचे में एक जो है कस्टमाइज लेवल पे आप आपको आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद अपने कीबोर्ड में आई प्रेस करना है। आई प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपका जो है सेटिंग जो है डिसेबल रहता है, तो इसको आपको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद ओके अप्लाई करके यहाँ पे अगेन ओके कर देना है। इस तरह से करने के बाद जो भी आपका एरर आता है C P U I D not fetch, वो यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है और पहले की तरह जो है अपना C C S P I D आप लॉगिन कर पाते हैं। यहाँ पे फिर से एक बार सेटिंग्स को हम रिपीट कर देते हैं। अगर C S C P U I D not fetch का एरर आ रहा है तो केवल एक सेटिंग्स आपको करनी है। इंटरनेट ऑप्शन में जाना है। जाने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पे हमें जाना है।
सिक्योरिटी पे जाने के बाद ट्रस्टेड साइट को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे कस्टमाइज लेवल पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कीबोर्ड में हमें आई बटन को प्रेस करना है। ऑटोमेटिक ये जो है ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे डिसेबल होगा, इसको हमें इनेबल कर लेना है। करने के बाद ओके करके अप्लाई कर देना। उसके बाद जो है अपना जो भी C S P I D आप लॉगिन करेंगे, चाहे आप स्टेट बैंक के हो, पी एन बी के हो, बैंक ऑफ बड़ौदा के हो, बैंक ऑफ इंडिया के हो, आपका जो है C P U I D not fetch का जो एरर आता है वो हट जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ।